हेलो भाई लोगों, क्या हाल चाल यार। लेकर आए हो एक थ्रिलर मैच। पहले तो आप ये क्लिप देख लीजिए, ये लास्ट टाइम की क्लिप है जो कि क्राउन फोर के अगेंस्ट हुआ था इंग्लैंड premier league का यह मैच। और ये थ्रिलर मैच हम हारे थे भाई। तो जिन्होंने भी इस वीडियो को वॉच नहीं करा है वो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, आप वहाँ जाके देख सकते हो। ये देखिए, ये थ्रिलर मैच था जो कि हम लास्ट बॉल पे Opponent ने हमें छक्का लगा कर हराया था। जी हाँ भाई, छः विकेट से हमें हराया था। तो यही प्लेयर हमें मिल चुका है Australia premier league के अंदर। जी हाँ भाई, ये क्राउन फोर का Opponent हमें अगेन मिल चुका था Australia premier league में। तो यहाँ पर Opponent ने टॉस जीता था, बॉलिंग करने का फैसला किया था। वही मेलबर्न का ग्राउंड है, वही पुरानी याद है। चलिए देखते हैं इस बार क्या हम Revenge ले पाएंगे। मैथ्यू वेड पहली बॉल का सामना करते हुए, ओह पहली बॉल पे बाउंड्री लगाई है। पुराना बदला याद है वेड को, लेना चाहते हैं Revenge, लेना चाहते हैं आज। इस बार देखते हैं। यहाँ पर दूसरा करी, बड़ी अर्ली खेले, लेकिन बाउंड्री इनके स्कोर कार्ड में जोड़ लीजिए आप। अगली बॉल कैरम करी, इसे भी कट किया है और एक और बाउंड्री। Opponent फील्ड चेंज करने का नाम ले नहीं रहे। इस बार दूसरा है, टाइमिंग परफेक्ट है, पहला छक्का आता हुआ। मज़ा आता है इनकी बल्लेबाजी देखने में। इस बार गुड लाइन करी है, ओए होए होए होए, यहाँ पर बैन कटिंग का कट शॉट लगाया है। एक बार फिर boundary, back to back boundaries की बरसात हो रही है। इस बार गोल शॉट खेलना पसंद किया है, एक बार फिर बाउंड्री लगाएंगे। तो पहले ओवर में ही छब्बीस रन आ चुके हैं भाई। यहाँ पर आग उगलते हुए मेरे दोनों ही बल्लेबाज। स्वेप्सन को लाया है और पहली बॉल पे लेग साइड में खेल दिया, इसे लेग स्पिन समझ कर ही। तो पहली बाउंड्री आती हुई, स्वेप्सन का स्वागत बाउंड्री से हुआ है। और आपको मैं बता दूं ये हार्ड पिच है भाई। ये लीजिए, एक बार फिर उसी दिशा में खेला है, सेम शॉट सेम रिजल्ट। मज़ा आ रहा है बल्लेबाजी देखने में। Rahul Tripathi, Matthew Wade combination अच्छा है, एक बार फिर कट लगाया। क्या बात है भाई मैथ्यू वेड, आपकी बल्लेबाजी में मज़ा ही कुछ और है। ये लीजिए भाई, स्ट्रोक खेलना भी जानते हैं, लॉफ्टेड के साथ साथ स्ट्रोक भी खेलना जानते हैं। पावर प्ले की लास्ट बॉल गुगली करी है, ये कहाँ छोड़ने वाले हैं आज। ये फॉर्म ही इनका अलग है, ये आज बात ही छक्के और चौवे से कर रहे हैं। पावर प्ले समाप्त, राधा कृष्णन को लाया गया है। और यहाँ पर कैरम बॉल करी, पीछे की ओर खेला जरूर है, लेकिन मिलेंगे दो। रिक्वायर रन रेट आप देख सकते हो, करंट रन रेट आप देख सकते हो, सॉरी पच्चीस का है भाई। Opponent की कमर तोड़ रखी है। इस बार कट खेलना पसंद किया और एक ही रन मिलेगा यहाँ पर। अच्छी बॉलिंग कहूँगा मैं Opponent की ओर से, अच्छा कमबैक कर रहा है।
इस बार स्ट्रेट ड्राइव करा है, टाइमिंग अच्छा है, निकल जाएगी भाई, बाउंड्री देकर जाएगी। वैसे ये ओवर अच्छा गया है। जॉन बोद्धा को लाया है, स्पिनर अच्छा वर्क कर रहा है। एक बार फिर कट किया, लेकिन बाउंड्री यहाँ पर मिलेगी नहीं, तीन रन मिलेंगे यहाँ। राहुल त्रिपाठी, आपको कुछ करना होगा। मैथ्यू वेड अपनी हाफ सेंचुरी के लिए खेल रहे हैं। एक बार फिर कट लगाया, लेकिन यार यहाँ पर फील्डर मौजूद है, बट दो यहाँ पर मिल जाएंगे। वेड अपनी हाफ सेंचुरी कंप्लीट करते हुए। ओवर की लास्ट बॉल, कैरम करी, टाइमिंग अच्छा है भाई, बढ़िया है। यहाँ पर सर्कल क्रॉस कर जाएगी ये बॉल, ये लीजिए। बट यहाँ पर Opponent ने लास्ट के दो ओवर बहुत अच्छे डाले, अच्छा कमबैक कहूँगा मैं। कुल्टर नाइल को लाया है, पहली बॉल स्लोवर करी, बड़ा ही अर्ली खेले मैथ्यू वेड। पहली विकेट यहाँ पर जाती हुई, बड़ा झटका यहाँ पर लगता हुआ। वैसे टारगेट हमारा सेट कर दिया है, वेड ने अपना काम कर दिया है भाई। कुल्टर नाइल चौथी बॉल, एडवांस खेला है, एज लगा है और यहाँ पर एक ही रन मिलेगा। यहाँ पर लक ने साथ नहीं दिया इस ओवर में। इनिंग की लास्ट बॉल, यॉर्कर बॉल है, गजब का ये छक्का है भाई, खूबसूरत ये सिक्स है। क्या एंड किया इनिंग इनिंग का। तो 83 रन हमने मेलबर्न में बनाए, 84 का विशाल टारगेट है। अगार कर लेंगे पहला ओवर। दूसरा बॉल से शुरुआत करिए। ये गलत शॉट सिलेक्शन है यार, ये रिस्की शॉट है आप जो खेल रहे हो। डॉट होगी पहली बॉल। एक बार फिर दूसरा, इस बार हुक लगाना पसंद किया है। चलिए बाउंड्री यहाँ पर मिल जाएगी ना। सामने Travis Head, carrom ball cut लगाया, लेकिन फील्डर हमने परफेक्ट रखा हुआ है। फील्डिंग हमारी आप देख लीजिए भाई, पावर प्ले में आप ये फील्ड लगा कर फील्डिंग करिए, बॉलिंग करिए, रन कम लगेंगे। ये ओवर की लास्ट बॉल डॉट कराइए, क्या ही बेहतरीन ओवर करा है अगार ने, नौ रन पे निकाला। राधा कृष्णन को लाया है, दूसरा बॉल है, एडवांस खेलना पसंद किया है। चलिए ठीक ठाक है। वैसे ये एडवांस स्पिन के लिए इतना वर्क करता नहीं है, आप पेसर में इसे यूज़ कर सकते हो। ये देख लीजिए, इस बार कैरम करी थी, कनेक्ट हुई नहीं है, सिर्फ दूसरा पे कनेक्ट हुई थी। इस बार दूसरा करिए एंजेलो मैथ्यूस, ओह कवर के ऊपर से बैक फुट शॉट खेला है, ये अच्छा शॉट है भाई, चार यहाँ पर आ जाएंगे। लेकिन यहाँ पर Opponent के हाथों से ये मैच जा रहा है, वैसे रन आ नहीं रहे। इस बार कट करना चाहते थे, डॉट हुई है। पावर प्ले समाप्त, मात्र बाईस रन आए। जे बर्ड अपना तीसरा ओवर लेकर आए, सामने ट्रेविस हेड।
ओ कट किया है, क्या ही स्वागत किया है यहाँ पर जे बर्ड का। इस बार स्ट्रेट बॉल है, यहाँ पर लॉन्ग ऑफ पे खेलने का ट्राई कर रहे थे, डॉट करवाइए। यहाँ पर कम बैक कर रहे हैं Opponent अब प्रेशर में भाई पूरी तरीके से। इस बार स्ट्रेट बॉल, धवन वाला एडवांस शॉट है और मिल जाएंगे यहाँ पर दो रन। मैच तो हमारे हाथों में पूरी तरीके से आ चुका है भाई। इतना बड़ा स्कोर, चौबीस का रिक्वायर रन रेट, वो भी मेलबर्न में। इस बार स्ट्रेट है और यहाँ पर गोल शॉट लगाया ज़रूर है, लेकिन फील्डर हमारे पहुँच जाएंगे। यहाँ भी दो ही रन मिलेंगे। अच्छी बॉलिंग हो रही है वैसे। लैन बटलर को लाया चौथा ओवर, इन स्विंग बॉल है, एडवांस खेला है, अच्छा एडवांस है ये वैसे, लेकिन मिलेंगे यहाँ पर दो ही रन। रन काफ़ी होना Opponent को, अटैक कर कर खेलना पड़ेगा, विकेट की चिंता नहीं करना होगी। इस बार स्लोवर है, यॉर्कर है, यहाँ पर गोल शॉट लगा रहे हैं, लेकिन टाइमिंग हो नहीं रहा है भाई, कनेक्शन बैठ नहीं रहा है सही से। यहाँ पर Opponent काफ़ी सोच विचार कर कर खेल रहे हैं। ओवर की लास्ट बॉल बाउंसर करिए, ये प्रेशर के चलते गलत शॉट सिलेक्शन, टाइमिंग भले ही परफेक्ट है लेकिन शॉट सिलेक्शन आपकी गलत थी। ये मेलबर्न का ग्राउंड है, आप पीछे खेल लीजिए। लास्ट ओवर स्वेप्सन करेंगे, यॉर्कर बॉल से शुरुआत करते हैं और यहाँ पर झाड़ू शॉट खेला है और ये शॉट भी इन्होंने गैप में खेला है। यहाँ पर तीन रन बड़ी आसानी से इन्हें मिल जाएंगे। अब पाँच बॉलों में चालीस रन होना जो कि इम्पॉसिबल है। इस बार लेग स्पिन करिए और यहाँ पर लेग साइड में खेलना चाहते थे, पिचिंग अच्छी थी। इनिंग की लास्ट बॉल लेग स्पिन है और यहाँ पर भी डॉट होगी। काफ़ी बढ़िया ओवर निकाला है स्वेप्सन ने और ये मैच को हमने थर्टी फाइव रनों से जीत लिया है भाई। तो कैसा लगा आपको Revenge और हमारी Batting, कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.